दोस्तों, आज की यह ऑडियो book summary आप सभी के लिए बहुत ही खास और फायदेमंद साबित होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज मैं आपके साथ पैसों पर लिखी गई सबसे पॉपुलर और शानदार किताब rich dad poor dad book summary share करने वाली हूँ। दोस्तों, दुनिया में किसी भी इंसान को आर्थिक आज़ादी हासिल करने के लिए उसके आर्थिक शिक्षा का मजबूत होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। विशेषज्ञों की अगर माने तो आर्थिक शिक्षा को बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है किताबों को पढ़ना। यही वजह है कि दुनिया में बहुत सी किताबें इस विषय के ऊपर लिखी जाती हैं। अमेरिकन लेखक रॉबर्ट कियोसाकी के द्वारा लिखी गई किताब rich dad poor dad भी दुनिया के उन्हीं किताबों में से एक है जिसे बहुत से लोग जीवन में अपना लक्ष्य प्राप्त करने और कामयाबी हासिल करने के लिए पढ़ते हैं। तभी तो आर्थिक शिक्षा के मामले में इसको दुनिया के सबसे प्रसिद्ध किताबों में शुमार किया जाता है और आज की हमारी इस आर्टिकल में हम आपको इसी किताब की ही summary बताने वाले हैं। दोस्तों, rich dad poor dad किताब की कहानी लेखक रॉबर्ट की अपने खुद के जीवन की कहानी पर आधारित है। इस किताब में वो अपने दो पिता के बारे में लिखते हैं, जिनमें एक उनके असली पिता है, जिनको उन्होंने पुअर डैड का नाम दिया है, और दूसरे उनके मुंह बोले पिता हैं, जो कि दरअसल उनके एक दोस्त पिता हैं और उनको उन्होंने किताब में रिच डैड का नाम दिया है। दरअसल उनके असली पिता बहुत ही ज्यादा पढ़े लिखे और मेहनती इंसान हैं, जो कि पेशे से एक शिक्षक होने के साथ ही आर्थिक रूप से काफी कमजोर है। इसीलिए रॉबर्ट किताब में उन्हें पुअर डैड कहकर बुलाते हैं। वहीं दूसरी तरफ उनके मुंह बोले पिता सिर्फ आठवीं क्लास तक पढ़े हैं, लेकिन आर्थिक शिक्षा मजबूत होने की वजह से वो अपने शहर के सबसे बड़े और सबसे अमीर businessman में शुमार किए जाते हैं। इसीलिए रॉबर्ट किताब में उन्हें रिच डैड कहकर बुलाते हैं। इस पूरी कहानी में रॉबर्ट के रिच डैड उन्हें उनकी जिंदगी के अलग अलग पड़ाव पर तीस साल तक छह ऐसी अहम शिक्षाएं देते हैं जो कि जीवन में कामयाबी हासिल करने, अमीर बनने और हमेशा अमीर बने रहने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। रॉबर्ट के रिच डैड के द्वारा बताया गया छह सबक दुनिया के किसी भी इंसान को अमीर और कामयाब बना सकते हैं, फिर चाहे वो इंसान कितना ही कम पढ़ा लिखा क्यों ना हो। तो चलिए अब हम आपको रॉबर्ट द्वारा किताब में लिखे गए उन्हीं छह महत्वपूर्ण सबक के बारे में बताते हैं। लेसन एक, अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। दोस्तों, रॉबर्ट कियोसाकी के रिच डैड बताते हैं कि दुनिया के ज़्यादातर लोग कई दशकों से एक विशेष तरह के घेरे में फंसे हुए हैं और वे इस घेरे को रैट रेस कहकर बुलाते हैं। दरअसल दुनिया के ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ अच्छे कॉलेज में पढ़ाई करना, अच्छी नौकरी ढूंढना, शादी करना और फिर जिंदगी भर अपनी वेतन से घर व कार जैसी चीज़ों के ऋण भरते रहना बन गया है। लोगों को इस बात का एहसास ही नहीं होता कि इस तरह के ज़िंदगी में वे मेहनत तो सबसे ज़्यादा करते हैं, लेकिन उनकी मेहनत का फ़ायदा किसी और को ही होता है।
असल में बहुत से लोग इस रैट रेस का हिस्सा बनकर नाखुश भी होते हैं, लेकिन फिर भी अपने मन के डर, लालच और जिम्मेदारियों की वजह से वे मजबूरी में इसका हिस्सा बने रहते हैं। रिच डैड कहते हैं कि इंसान को सबसे पहले तो अपने डर को खत्म करके इस रैट रेस से बाहर निकलना चाहिए और फिर कुछ ऐसा करना चाहिए जिसमें आप पैसे के लिए काम ना करें बल्कि पैसा आपके लिए काम करे। वह पुरानी कहावत है न कि पैसा ही पैसे को खींचता है, ठीक उसी तरह आपको भी अपने जीवन में कुछ ऐसा करने की ज़रूरत है जिसमें कि आपका पैसा ही आपको कमा कर दे। लेसन दो, पैसे बनाने से ज़्यादा ज़रूरी है पैसे रख पाना। दोस्तों, दुनिया में आपको ऐसे बहुत से खिलाड़ी और सेलिब्रिटीज़ देखने को मिल जाएंगे जो कि एक समय तो काफ़ी अमीर हुआ करते थे, लेकिन आज उनके पास कुछ भी नहीं है। असल में लोग इस तरह अमीर से गरीब इसलिए हो जाते हैं क्योंकि उनमें आर्थिक शिक्षा की कमी होती है, यानी उनके अंदर पैसे को बनाए रखने और उसे बढ़ाने का हुनर नहीं होता। रिच डैड इस आर्थिक निरक्षरता का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि पूरी दुनिया में घर एक एसेट्स माना जाता है, जबकि उनके अनुसार घर कोई एसेट्स नहीं बल्कि एक लायबिलिटी होता है, क्योंकि एसेट्स तो वो होता है जो आपके पैसे को समय के साथ साथ और भी ज्यादा बढ़ा दे, जबकि घर के मामले में आपको कई सालों तक उसकी ईएमआई और लोन चुकानी पड़ती है, जिसके चलते आपकी जेब में पैसा आता नहीं बल्कि सिर्फ जाता है। यानी रिच डैड सिर्फ उन चीज़ों को एसेट्स मानते हैं जो कि आपको घर बैठे पैसा कमा कर देती है। वे कहते हैं कि अमीर बनने के लिए सिर्फ पैसा कमाना ही काफ़ी नहीं होता, बल्कि पैसे को कमा कर उसको मेंटेन और ग्रो कैसे किया जाए, यह सीखना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। लेसन तीन, अपनी नौकरी के साथ साथ अपने व्यवसाय में उतरें। दोस्तों, दुनिया में जब किसी इंसान को उसकी पसंदीदा जॉब मिलती है तो वो पूरी जिंदगी उसी को करने का मन बना लेता है और फिर बिना कुछ सोचे समझे अपनी पूरी जिंदगी उसी जॉब को करने में बिता देता है। रिच डैड कहते हैं कि दुनिया का कोई भी इंसान अगर चाहे तो अपनी जॉब के साथ ही कोई दूसरा काम कर सकता है और बिना अपनी जॉब को छोड़े वह एक नए बिजनेस एम्पायर का किंग बन सकता है। अब इस बात को समझने के लिए हम दुनिया के सबसे बड़ी fast food chain McDonald's के फाउंडर रे क्रॉक का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर हम लोगों में से किसी से भी यह सवाल पूछा जाए कि एक रे क्रॉक किस बिजनेस से पैसा कमाते हैं, तो फिर हम लोगों में से सभी लोगों का यह जवाब होगा कि फास्ट फूड बिजनेस से। लेकिन असल में दोस्तों, रे क्रॉक का मुख्य बिजनेस फास्ट फूड नहीं बल्कि रियल एस्टेट है, क्योंकि एमसी डोनाल्ड्स बिजनेस को बड़ा करते करते आज पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़े रियल एस्टेट के मालिक बन चुके हैं। यानी कि फास्ट बिजनेस करते करते ही उन्होंने रियल एस्टेट का एक एम्पायर खड़ा कर दिया है, जो कि आज उन्हें सच में अमीर बनाता है।
इसी तरह से एक आम आदमी भी अपनी जॉब को करने के साथ ही कुछ ऐसे एसेट्स और आय का स्रोत बना सकता है जो कि उसको पैसे कमा कर दे। दोस्तों, इसके लिए लेखक के द्वारा कुछ उदाहरण भी दिए गए हैं, जिनमें कि व्यवसाय शुरू करना, शेयर बाजार में निवेश करना, रियल एस्टेट में पैसा लगाना और मुनाफा देने वाले प्रॉपर्टीज को खरीदना शामिल है। इनमें से कोई भी एक तरीका अपनाकर आप अपने लिए एक नई आय का स्रोत बना सकते हैं। यहाँ तक कि रिच डैड तो हर एक व्यक्ति को ऐसा करने की सलाह देते हैं, क्योंकि ऐसा करने पर ही इंसान सच में अमीर बन सकता है। लेसन चार, टैक्स केवल मध्यम वर्ग और गरीबों के लिए है। दोस्तों, इस लेसन में रिच डैड टैक्स के इतिहास बताते हुए यह कहते हैं कि टैक्स असल में अमीर और गरीब के बीच मौजूद फर्क को खत्म करने के लिए बनाया गया एक प्रणाली था, यानी शुरुआत में सिर्फ अमीर लोगों पर ही टैक्स लगता था और फिर टैक्स के उन पैसों को गरीबों की सुविधाओं में खर्च किया जाता था। लेकिन समय के साथ धीरे धीरे मध्यम और उच्च मध्यम वर्ग पर भी टैक्स लगना शुरू हो गया और आज की अगर बात करें तो यह मामला पूरी तरह से उल्टा हो चुका है, क्योंकि आज अमीर लोग अपने दिमाग और चालाकी का इस्तेमाल करके खुद को टैक्स देने से बचा लेते हैं और सरकार के खाते में जो सबसे ज्यादा टैक्स जमा होता है वो मध्यम और उच्च मध्यम वर्ग के द्वारा ही जमा किया जाता है। बड़े बड़े अमीर businessman और उद्योगपति पहले पैसा कमाते हैं, फिर अपनी सभी ज़रूरतों व ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए वह उस पैसे को खर्च करते हैं और लास्ट में अगर कुछ बचता है तो उस पैसे से टैक्स भरते हैं। जबकि वही मध्यम और उच्च मध्यम वर्ग के लोग पैसा कमाने के साथ ही टैक्स भी भरते हैं और फिर अंत में जो कुछ बचता है उसको वह अपने ऊपर खर्च करते हैं। लेसन पाँच, अमीर लोग पैसे का आविष्कार करते हैं। दोस्तों, Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg, Elon Musk और भारत की अगर बात करें तो धीरूभाई अंबानी, शिव नादर और अजीम प्रेमजी ये कुछ ऐसे नाम हैं जो कि दुनिया के अंदर एक ऐसा व्यवसाय या फिर कहें कि ऐसा विचार लेकर आए जिसके बारे में इनसे पहले किसी ने भी नहीं सोचा था और अपने उसी क्रांतिकारी विचार से इन लोगों ने पैसे का आविष्कार किया। इससे पहले कि मार्केट में मौजूद किसी भी अवसर को कोई और व्यक्ति ढूंढ पाता, इन लोगों ने उस अवसर को खोजा और उस पर तुरंत ही कार्य किया। इसीलिए कहा जाता है कि इन लोगों ने पैसा कमाया नहीं बल्कि उसका आविष्कार किया, क्योंकि यह दुनिया में उन चीज़ों को लेकर आए जो कि यहाँ पहले से मौजूद नहीं थी। इसी तरह आपको भी सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं बल्कि पैसे को आविष्कार करने के बारे में भी सोचना चाहिए। लेसन छः, अमीर हर समय सीखते हैं और जानते हैं कि अपने विचार को कैसे उपयोग में लाना है।
दोस्तों, अमेरिका में न जाने कितने ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि एमसी डोनाल्ड के ही प्राइस में उससे कहीं ज़्यादा बेहतर बर्गर बनाकर बेचते हैं, लेकिन अपने किसी प्रोडक्ट या आइडिया को बड़े स्तर पर किस तरह से बेचा जाता है इसकी समझ हर एक इंसान को नहीं होती। तभी तो वो एमसी डोनाल्ड से अच्छा बर्गर बनाने के बावजूद भी उसको सिर्फ सीमित क्षेत्र या फिर सीमित मात्रा में ही बेच पाते हैं, जबकि एमसी डोनाल्ड पूरी दुनिया के अंदर बिना किसी सीमा के अपने बर्गर बेचता है। असल में अंतिम लेसन के जरिए लेखक हमें यह समझाते हैं कि अमीर इंसान कभी भी नई चीज़ों और नए स्किल्स को सीखना बंद नहीं करता और इसी आदत की वजह से ही उसको हमेशा यह पता होता है कि अपने प्रोडक्ट या अपने आइडिया को दुनिया में बड़े स्तर पर किस तरह से बेचा जाता है।